तो हेलो भाई, मैं हूं Arjun Suthar. तो स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। तो भाई आज बात आती है एक ऐसे सवाल के ऊपर कि इंडिया में एसयूवी का नाम बहुत चलता है, इंडिया में एसयूवीज बहुत ज़्यादा चलती है एंड एक्चुअल में एसयूवीज होती क्या है एंड टोटली डिपेंड्स ऑन कि एसयूवी में क्या कुछ अपन को देखने को मिलता है। तो सारी बात करेंगे, वीडियो एंड तक देखना, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगी। तो चलिए, तो भाई ऐसी कौन सी गाड़ी थी जिसने एसयूवी का ट्रेंड चालू किया और एक्चुअल में यह आग लगी कहाँ से थी, तो सारी बात करते हैं। तो चलिए, तो सबसे पहली चीज़, इंडिया की पहली एसयूवी एक्चुअल में लॉन्च कब हुई थी? तो इंडिया में सबसे पहली एसयूवी लॉन्च हुई थी 1991 में, टाटा सिएरा। भाई इंडिया में जब गाड़ियाँ आती थी सेडान टाइप की, बहुत चर्चा था सेडान्स का, उस टाइम पे टाटा सिएरा ने लॉन्चिंग के बाद से एक धमाल मचाया था कि एक्चुअल में गाड़ियाँ ऐसी भी होती हैं जो एसयूवी टाइप के डिज़ाइन में आती हैं। ठीक है, वो गाड़ी एक थ्री डोर गाड़ी थी जो बेसिकली एक अलग ही लुक प्रोवाइड करती थी। साइड में भाई बहुत बड़ा ग्लास मिलता था अपन को और उसके साथ ही एक अच्छा लुक मिलता था। Then 1994 में टाटा सुमो और 93 में अरमाडा आई थी महिंद्रा की, जो आज की डेट में बोलेरो के नाम से जानी जाती है। Then और भी कई गाड़ियाँ आई, लेकिन उनको करते हैं अभी साइड में। तो आज की डेट में एक्चुअल में एसयूवीज है कौन कौन सी और एक्चुअल में फ़र्क क्या रहता है, दो टाइप्स रहते हैं एसयूवीज के उनमें, और क्या एक्चुअल में अपन जो एसयूवीज में बैठे हैं भाई ये एक्चुअल में एसयूवी है भी या नहीं, तो सारी बात करते हैं। तो चलिए, सबसे पहली चीज़, गाड़ियाँ दो टाइप की आती हैं एसयूवीज में, ladder on frame और Monocoque चेसिस के साथ आने वाली गाड़ियाँ। भाई ये दो सवाल आपने बहुत सुने होंगे, एक्चुअल में इनका मतलब ये रहता है। तो भाई जब बात ladder on frame की आती है तो ladder on frame पे बेस्ड कौन सी गाड़ियां रहती हैं? तो यहाँ पे बेसिकली कुछ गाड़ियां रहती हैं जो ladder on frame पे है, जैसे कि महिंद्रा की Bolero, Bolero Neo, Scorpio, Scorpio N और महिंद्रा की थार और उसके साथ ही टोयोटा फॉर्च्यूनर। ये गाड़ियां basically ladder on frame base पे एसयूवीज हैं। एक्चुअल में इन्हें बोला जा सकता है भाई कि एक्चुअल में रियल एसयूवीज जो होती है ना भाई, वो ये है। तो भाई अब सवाल आता है ladder on frame ऐसा क्या अलग है जो, जो भाई अलग बता देता है कि एक्चुअल में रियल एसयूवी कौन सी है और दूसरी जो नकली पना वाली एसयूवीज कौन सी है, आर्टिफिशियल जो वाली होती है ना एसयूवीज, वो कौन सी है। तो यहाँ पे फर्क की जब बात आती है तो एसयूवीज का नाम आते ही सबसे पहला नाम आता है ladder on frame का। Ladder on frame basically इनमें ऐसा होता है जिसमें चेसिस और बॉडी बिल्कुल ही डिफरेंट एंटिटी रहती है, जो मतलब बिल्कुल अलग है। ठीक है, दोनों को अलग से जोड़ा गया है। बट वही Monocoque चेसिस में क्या होता है, सब कुछ सेम है, बस वेल्ड वेल्ड करके जैसे बोलता हूँ ना, सिंगल पीस में एकदम से बना लिया जाता है। वो एक तरीके से जो बोलते हैं Monocoque चेसिस रहती है। और ladder on frame भाई वो पुराना जो टेक्निक रहती थी, बॉडी अलग से बनती थी, चेसिस अलग से बनती थी, then chassis के ऊपर बॉडी को कसा जाता था। तो ये रहता है बेसिकली ladder on frame का, जहां पे देखा जाता है कि ये इसमें एक बहुत बड़ी दिक्कत रहती है कि भाई बॉडी स्वैपिंग या फिर कह लो चेसिस स्वैपिंग बहुत ज्यादा होती है।
लोग क्या करते हैं, दोनों को अलग करके बॉडी दूसरी गाड़ी की, चैसिस दूसरी गाड़ी की, ऐसे चलते रहते हैं। पुरानी गाड़ियों में बहुत देखने को मिलता है, मेनली बोलेरो में और SCORPIO में ये चीजें चलती हैं, ठीक है। तो एक्चुअल में रियल एसयूवीज और भाई आर्टिफिशियल एसयूवीज जो आती हैं उनमें फर्क। आर्टिफिशियल एसयूवीज जो मैंने नाम ले लिया, तो यहाँ पे जो Monocoque चेसिस वाली एसयूवीज है जो आज की डेट में आ रही है भाई, वो बेसिकली ऐसे इतना ऑफ रोड नहीं कर सकती जितनी इनमें कैपेबिलिटीज रहती थी। महिंद्रा थार जहां से जा सकती है, फॉर्च्यूनर जहां जा सकती है, वहां XUV 700 नहीं जा सकती। तो इनमें ये फर्क रहता है। तो अब भाई Monocoque चेसिस के बेनिफिट्स क्या है कि एक्चुअल में Monocoque चेसिस को लॉन्च करने की भाई मजबूरी कहां से शुरू हो गई। भाई Monocoque चेसिस के साथ में आने वाली एसयूवी पहली एसयूवी थी भाई महिंद्रा की XUV 500, 2011 में लॉन्च हुई थी। तब से चल रहा है ये ट्रेंड की एक्चुअल में Monocoque के बेस पे एसयूवीज को बनाया जाए। भाई XUV 500 की एक बहुत बड़ी खासियत थी, वो गाड़ी भागती बहुत शानदार थी, उसके साथ ही उसका कंट्रोल और उसकी जो ड्राइवेबिलिटी थी वो बहुत बढ़िया थी। वहीं सेम इंजन अपन को भाई SCORPIO में देखने को मिलता था, ठीक है, लेकिन उसमें वो मजा नहीं आ पाता जो भाई जो XUV 700 देती थी या फिर कह लो XUV 500 देती थी, ठीक है। 500 में जो मजा था वो भाई SCORPIO में मजा नहीं था। तो Monocoque में ये फर्क था। जो गाड़ी की एरोडायनेमिक थी वो बहुत शानदार थी। जो भाई ladder on frame पे रहती है वो भाई बेसिकली बॉक्सी बॉक्सी सी जो डब्बे टाइप की गाड़ियां वो रहती हैं, ठीक है। जहां आप बोलेरो को देखें, जहां आप फॉर्च्यूनर को देखें, वहां पे कोई भाई एजेस आपको नहीं मिलते, वहां पे आपको सीधा एक बॉक्सी डिजाइन मिलता है जिसमें ना भाई कुछ खास डिफरेंट नहीं है, सीधा बॉक्स है, उसमें इंजन लगा रखा है, बॉडी अलग है, चेसिस अलग है और बस चल रही है। बट उनका एक फायदा भी है भाई कि वो गाड़ियां भाई ऑफ रोड ट्रैक्स पे या फिर खराब रास्तों पे बहुत मस्त तरीके से निकलती थी। लेकिन हाईवे पे जब बात आती थी 120 140 पे क्रूजिंग की, वैसे करता नहीं है कोई, ना ही रिकमेंडेड है, ऐसी रोड्स इंडिया में अभी तक बनी भी नहीं है कि जहां पे 140 की क्रूजिंग कर सको आप। लेकिन ऐसा होता था भाई रिस्की फैक्टर रहता जहां पे साफ टर्न्स आते थे वहां पे 100 पे भी भाई ladder on frame वाली गाड़ी पलटने के चांसेस रहते हैं, बट Monocoque इतने ज्यादा चांसेस नहीं रहते। अब भाई आज की डेट में Monocoque पे आने वाली गाड़ियां कौन सी है भाई? एसयूवीज में आज की डेट में तीन टाइप में डिवाइडेड है mainly, compact SUVs, mid size SUVs और भाई फुल साइज एसयूवीज। जहां बात कॉम्पैक्ट की आती है भाई, कॉम्पैक्ट एसयूवीज का शुरुआत कहां से हुआ भाई? पहली गाड़ी आई थी 2012 में रेनॉल्ट की डस्टर। डस्टर ने शुरू किया ये खेल कि कॉम्पैक्ट गाड़ियां भी हो सकती है, छोटी गाड़ियां 5 सीटर के साथ में एसयूवी का मजा दे सकती हैं। तो जहां कहानी शुरू हुई डस्टर के साथ, तो डस्टर शुरू हुई थी 2012 में और आज तक चली आ रही है। उसके बाद में इको स्पोर्ट आई और भी कई गाड़ियां आई, लेकिन भाई डस्टर ने ये कहानी शुरू की थी। तो भाई कहानी तो डस्टर ने शुरू कर दी, अब उसे चलाना भी तो है। अब Monocoque पे बेस्ड गाड़ी है तो भाई वहां पे कंट्रोल्स भी अच्छे हैं और 210 mm का ग्राउंड क्लियरेंस भी है, तो सारी बातें सही है। एक्चुअल में इनमें आता था फोर व्हील ड्राइव का ऑप्शन, ठीक है, उस टाइम पे जो compact SUV with four wheel drive वो आती थी भाई डस्टर। तो भाई वो आती थी डस्टर। और आज की डेट में जो गाड़ियां आ रही है, Kia Sonet, Hyundai Venue, Maruti Brezza, Tata Nexon, Mahindra XUV three double O, ये आज की डेट में कॉम्पैक्ट एसयूवीज आ रही है। भाई जब बात मिड साइज एसयूवीज की आती है, वहां पे सबसे पहला नाम आता है भाई Hyundai Creta और किया सेल्टॉस। भाई बहुत बड़े नाम है ये दोनों। तो भाई जब मिड साइज एसयूवीज का लॉन्चिंग हुआ या फिर कह लो मिड साइज एसयूवीज जब आई, तो उनमें एक्चुअल में फर्क क्या है? जब ये डिसकंटिन्यूड हुई रेनॉल्ट की डस्टर, तब तक ये भी मिड साइज एसयूवीज और कॉम्पैक्ट के बीच में लटक रही थी। ना इसको कॉम्पैक्ट मानते थे, ना इसको मिड साइज मानते थे, क्योंकि भाई इसमें उतनी ड्राइवेबिलिटी नहीं थी कि जस्ट लाइक कि उसमें इतना बड़ा इंजन नहीं था या फिर इतनी पावर फिगर्स नहीं थे। 85 पीएस और 110 पीएस का पावर मिलता था। तो ये कुछ मामला था इनका। तो अब भाई प्रोज एंड कॉन्स Monocoque और ladder on frame के क्या रहते हैं और किसके लिए कौन सी बनी रहती है। तो भाई जब बात Monocoque चेसिस की आती है, वो भाई प्योरली ओरिएंटेड रहती है हाईवेज के लिए और खराब रास्तों के लिए। मेनली खराब रास्ते बेसिकली जो छोटे मोटे हो, जो हाईवेज पे खराब रास्ते आते हैं मेनली उनके लिए। बट ऑफ रोड्स के लिए Monocoque चेसिस वाली गाड़ियां बनी ही नहीं है। बट जब बात ladder on frame की आती है तो वहां पे ऑफ रोड पहला नाम आता है, हाईवे से पहले ऑफ रोड आता है। बट आज की डेट में इंडिया में इतने कोई रोड्स नहीं है जहां पे ऑफ रोड अपन को करना ही पड़ जाए। वो मिनिमल कोई एक आधा गांव रह गया होगा जहां पे ये इस टाइप के रास्ते रहते हैं, वहां पे काम किए। बट जहां गांवों में चलाने की बात आती है रेगुलरली खराब रास्तों से निकालने के लिए, वहां पे रफ एंड टफ में ladder on frame काम आती है। ladder on frame भाई रफ एंड टफ रास्तों से कैसे भी निकालो, उनमें भाई इतना ज्यादा खर्चा नहीं आता और रैटलिंग साउंड्स क्रिएट नहीं होती। Monocoque में फट से रैटलिंग शुरू हो जाएगी कि भाई यहाँ से बज रही है, वहां से बज रही है, क्योंकि भाई यहाँ पे प्लास्टिक्स बहुत ज्यादा रहते हैं मोनो ये Monocoque चेसिस वाली गाड़ियों में, आज की डेट की गाड़ियों में। तो भाई खराब रास्तों के लिए तो आज भी ladder on frame बेस्ड है। तो भाई आज की डेट में सबसे ज्यादा पॉपुलर कार है महिंद्रा थार। थार क्योंकि पॉपुलर है? Because of its ladder on frame design and its drivability. Engine बहुत बड़ा मिलता है, टॉर्की इंजन है, और भाई इसके साथ ही ladder on frame मिल जाता है, जहां से भी निकालो कुदा दो तो अच्छा खासा एक मिल जाता है, ठीक है। लेकिन अस्सी सौ के बाद में उसमें अपन को कॉन्फिडेंस फील नहीं होता जो Monocoque में फील होता है। ladder on frame में इतना कॉन्फिडेंस फील नहीं होता। चाहे आप टोयोटा फॉर्च्यूनर देख लो, उसमें भी इतना कॉन्फिडेंस नहीं होगा जो आपको Monocoque चेसिस वाली XUV 700 में फील होगा। तो भाई जब बात कॉन्फिडेंस की आती है, वहां पे Monocoque चेसिस वाली गाड़ियां बहुत काम आती हैं। तो भाई कॉम्पैक्ट की जब बात आई थी तब रेनॉल्ट डस्टर 2012 में लॉन्च हुई थी और ये 2014 का मॉडल है। तो क्या होता था भाई, ग्राउंड क्लियरेंस इसका बहुत पॉपुलर था और इसका 110 पीएस इंजन भाई उसके तो क्या ही कहने। देखो भाई ग्राउंड क्लियरेंस ऑलमोस्ट हर एसयूवी से आज की डेट में ज़्यादा आई है, ठीक है, जो कॉम्पैक्ट आ रही है। सो ऑल ओवर फंडा ये आता है।
तो अब बारी आती है एक्चुअल में इंडिया में इतनी सारी एसयूवीज आती तो हैं, बट किसके लिए कौन सी बनी रहती है। तो भाई दोनों एसयूवीज की अपने बेनिफिट्स हैं। अगर आपको गांव देहात में चलना है, रेगुलरली गांव के ख़राब रस्तों में, टूटे फूटे रस्तों में चलना है, और भाई कई केसेस में आपको ऐसे भी होते हैं फोर बाई फोर की भी ज़रूरत पड़ जाती है, उस केस में आज भी भाई टिकाऊ गाड़ी ladder on frame रहती है। बट आपको ऐसा है शहरी एरियाज में रहना है जहाँ पे इस टाइप की ख़राब रास्ते रहते हैं और कई जगह गड्ढे होते हैं तो उनमें से निकालनी रहती है, उस केस में Monocoque बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहता है, क्योंकि भाई यहाँ पे एक लुक भी मिल जाता है, उसके साथ ही अपन को एक एरोडायनेमिक से साथ में आने वाली एरोडायनेमिक कार मिल जाती है। तो यहाँ पे बेसिकली कार नाम आता है। जब बात ladder on frame की आती है तो ladder on frame पे भाई ट्रक्स बिल्ट रहते हैं, ट्रक्स हो गई, बसेज हो गई, वो ladder on frame पे रहती है। तो भाई जब बात कार की आती है तो वहाँ पे Monocoque चैसिस बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। तो ये आज भी कार्स हैं, हैचबैक्स कह लो, सेडान्स कह लो, बस थोड़ा बड़ा कर दिया इनको, ग्राउंड क्लियरेंस को बढ़ा दिया, थोड़ा चौड़ा करके हाइट को बढ़ा दिया, बट यहाँ पे एसयूवी वर्ड इनके लिए बना ही नहीं है। एसयूवीज ऑलमोस्ट जो रियली रहती है वो ladder on frame बेसिस रहती है। सो बेसिकली यही कुछ गणित रहती है। एक्चुअल में ladder on frame बेस पे आने वाली गाड़ियाँ आज भी भाई एक रियल एसयूवी फील देती है अपन को, जहाँ पे ड्राइवेबिलिटी, गाड़ी की एर्गोनॉमिक्स या फिर कह लो गाड़ी की ऑल ओवर परफॉर्मेंस सब ladder on frame पे बेस्ड रहता है, वो बहुत बढ़िया रहती है। तो भाई टोटली कंक्लूजन ये है कि भाई ladder on frame पे आने वाली गाड़ियाँ आज भी भाई बहुत ज़्यादा कैपेबल रहती हैं, बट सिटी यूजेज के लिए और नॉर्मल रस्तों के लिए भाई Monocoque बनी है, तो ये फ़र्क रहता है मेनली। तो अगर आप ऐसे रस्तों पे चलानी है आपको जहाँ पे बहुत ख़राब है और आपको भाई फोर बाई फोर की ज़रूरत ही है, जो हार्डकोर वाली ऑफ रोडिंग करनी है, वहाँ पे ladder on frame काम आती है। जहाँ पे हल्की फुल्की ऑफ रोडिंग करनी हो जैसे XUV 700 भी कर सकती है, बट आज की डेट में Monocoque चैसिस के साथ में ऑल व्हील ड्राइव या फिर कह लो फोर व्हील ड्राइव के साथ में दो ही गाड़ियाँ आ रही है, या फिर कह लो मेनली एक ही आ रही है, वो XUV 700। उसके अलावा अपने पास कोई खास ऑप्शन बचा ही नहीं है। बोलेरो हो गई, scorpio हो गई, या फिर अब आने वाली scorpio हो गई, सारी की सारी ladder on frame पे बेसिस्ड है। तो ऑलमोस्ट यही कुछ गणित है, यही कुछ बातें हैं जो आपको क्लियर करनी थी, एंड ladder on frame और भाई Monocoque में डिफरेंसेस क्लियर करने थे। I hope so आपको ये वीडियो अच्छा लगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना हमारे यूट्यूब चैनल को। तो मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned and keep watching.